असलाम अलेकम, next tool है हमारा shape tool, इसके shortcut की है U, right, rectangular tool already, जो standard है, वो selected रहेगा, इसके और भी shapes है, जब हम इस tool को देखेंगे, तो rectangle tool है, rounded corners tool होता है, rounded rectangle tool, ellipse tool होता है, polygon है, line है, और custom shape tool है, तो rectangle tool जैसे के नाम से जाहिर है, के canvas के उपर अगर हम इस tool को select करने के बाद कुछ भी draw करेंगे, तो एक box हमारा बन जाएगा, चाहे उसको rectangular form में दाना हो, या square form में लाना हो, वो आपके उपर है, जैसे हम छोड़ेंगे, तो दूसरी layer उसकी बन जाएगी, इसी तरह से आप multiple यहां पर boxes बना सकते हैं, और shift के साथ में press करके, इसको अगर डालेंगे, यह मैं सब delete कर देता हूँ, यहां से, shift के साथ में अगर आप box को create करेंगे, तो यह perfect square shape में आ जाएगा, और जब एक बार बन जाता है, यह layer अपने आप rectangle 1 के नाम से यहां create हो गई है, उसके बाद अगर shift के करके दबाएंगे दुबारा, तो दूसरा जो rectangular shape बनेगी, जो box बनेगा, वो same layer पर बन जाएगा, अगर इस layer को आप move करेंगे, तो आप देख सकते हैं कि दोनों एक ही layer के उपर है, right, control Z करके मैं इसको remove कर देता हूँ, तो इस चीज का धियान रखना है कि जब भी आप इस tool पे काम करें, shape पे काम करें, तो एक layer पे एक चीज होनी चाहिए, दूसरी चीज आप layer select रहने दीजिए, और simple draw करने के बाद shift दबाएंगे, तो ये perfect square shape आजाएगे, और दूसरी layer पे आएगे, right, तो shift हमें दबाना है, अगर already एक tool box ह हमारे पास है, और दूसरा हमें perfect चाहिए, तो हमें shift पहले नहीं दबाना, पहले हमें draw करना है, और mouse छोड़िएगा मत, तब shift दबा दीजेगा, तब वो दूसरी layer पे आजाएगे, right, हम इसको delete कर देते हैं, यहां से, दूसरा shape, इसके बाद जो इसके tools कुले हैं, उसके हम discuss कर लेते हैं, उससे पहले मैं आपको दूसरे जो shape से उसके बारे में बतायाता हूँ, यह हमारा rounded rectangle tool, इसके corners जो हैं, वो round होते हैं, यह देखे, इस तरीके से, same, जैसे rectangular tool ने काम किया था, ऐसे ही यह भी काम करेगा, बट इसके जो corners है, वो rounded हैं, उनको हम यहां से, जो इसके tools खुले हैं, radius जो इसके 10 pixels हैं, यहां से छोटा बढ़ा कर सकते हैं, यहां से अगर हम इसको, अभी 10 है, तो हम इंशाल इसको 20 कर सकते हैं, और click, यहां पर draw करेंगे, तो यह देखे, आप इसकी, जो corners हैं, उसकी width बढ़ गई है, right, अगर हम इसको और बढ़ा दे, 50 कर दे, तो यह देखे, और जादा इसके corners जो है, वो इसकी width और बढ़ गई है, ठीक है, तो हम यहां से इसकी radius से इसको control कर सकते हैं, shortcut keys एक shape से दूसरे में convert करने के लिए, shift के साथ में हमें you press करना है, तो यह देख सकते हैं, यहां पर यह सब change होते हैं, यह basic वाला है, यह स square shape है, rectangle shape है, shift के साथ में you करेंगे, तो round counter वाली आजाएगी, उसके बाद तीसरी shape है, हमारी round, यह oval जो भी आप बनाने चाहें, shift के साथ में आप press करेंगे, बनाने के बाद दुबारा shift करेंगे, तो यह perfect round बनेगा, और इसको कहीं भी हम छोड़ देंगे, तो यह फिर जैसा भी shape नज़र आ रहा है, वैसे बन जाएगा, control Z से वाफस आ जाते है, shift, next डाल देंगे, polygonal tool है, अब polygonal के अंदर यह triangle कैसे बना, यह मैं आपको बताता हूँ, कि जब हम यह वाला tool select है, तो यहाँ पर यह जो इसके sub tools हैं, उसके अंदर देखिए, sides 3 लिकी हुई है, तो यहा बन जाएगा, side 5 कर देंगे, तो यह 5 भुजा वाला बन जाएगा, इसी तरह से 6 कर देंगे, तो यह 6 वाला बन जाएगा, honeycomb वाला, 7 कर देंगे, तो यह 7 वाला बन जाएगा, तो यहाँ पर इसको आप different shapes में, एक ही tool को, कई options इसके बना सकते हैं, तो यहाँ से यह इस तरह से काम करेगा, उसके बाद है हमारा line tool को एक simple सी line कीच नहीं है, shift के साथ में आप बिल्कुल सीधी line बना सकते हैं, यह shape आजेगी, basically यह एक vector graphics होते हैं, हमने इसे पहले जब photoshop के शुरुवात में बताया था, दो तरीके की graphics होते हैं, एक vector graphic होते हैं और एक raster graphic होते हैं, यानि raster graphics होते हैं, जिनके pixels limited होते हैं और वो बड़ा करने से, छोटा करने से फट जाते हैं, और दूसरे तरीके के vector graphics जोते हैं, इसको आप कितना भी बड़ा, कितना भी छोटा कर लीजे, वो जिस form में हैं, उसी form में रहेंगे, जैसे कि मिसाल के तोर अगर हम एक polygonal seven sides का box बनाते हैं, और actual pixels में जाके देखते हैं इसको, तो इसके जो edges हैं, वो sharp हैं, मैं आपको दोनों का फरत बताता हूँ, और इसी की एक duplicate copy हम कर लेता है, alt दबा के हम हैं, इसको drag कर लिया, दूसरी copy बन गई, इसको हम rasterize कर देता है, raster graphic कर देता है, rasterize layer कर दिया हमने, दोनों दिखने में बिल्कुल same है, एक दूसरे की बिल्कुल copy है, लेकिन property wise ये दोनों बिल्कुल अलग अलग है, कैसे अलग है, ये जो document बनाए हुआ है, इस condition में दोनों same नज़र आ रहा है, right, अगर मैं इस size को, इसके document को और बढ़ा कर देता हूँ, मिसल के तौर पे मैं image size को, इसको 1000 pixels पे लेके चले जाता हूँ, okay कर देता हूँ, तो अगर आप थोड़ा सा zoom कर के देखेंगे, तो आप ने दोनों में फरक नज़र आना शुरू हो जाएगा, कि इसके जो pixels हैं, इसके जो edges हैं, वो blur होने शुरू हो गया, इस फाइल को हम और बढ़ा देता है, 2000 पे लेके से ले जाता है, देखें, ये pixels और blur हो गए, जब कि ये वाला बिल्कल शार्प है, तो ये जो shape tool है, ये हमेशा vector graphics produce करता है, जो अच्छे लेवल की designing में हमारा बहुत काम की चीज़ है, professionally जब आप काम करेंगे, किसी company का brochure आप बना रहे हैं, लोगो बना रहे हैं, तो आप हमेशा उसमें vector graphics में काम कीजिए, उसका फायदा ये ही होता है, कि अगर हमें एक huge banner बनाना है, तब भी वो graphic काम आ जाते हैं, और अगर हमें छोटा सा visiting card design करना है, तब भी वो shapes और वो vector काम आ जाते हैं, दोनों चीज़ों के अंदर काम आते हैं, बड़ी से बड़ी चीज़ में भी, छोटी से चोटी चीज़ में भी, तो हमेशा vector graphic में काम करना चाहिए, जो चीज़े हम create कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, उसके अंदर, अगर हम image पर काम करना है, image हमेशा raster, rasterize format में होती है, उसको हम ज़्यादा चोटा बड़ा नहीं कर सकते हैं, वो उसके resolution पर depend करता है, लेकिन जो चीज़े हम create कर रहे हैं, जो graphics हम बना रहे हैं, वो हम vectorize कर सकते हैं, आगे के tutorial में pen tool जब आएगा, तब इसका और ज़्यादा इस्तमाल होगा, अभी सिर्फ जो shapes tool है, उसके बारे में आपको बता रहा हूँ, कि ये पाँच तरीके के हमारे tools थे, rectangle था, rounded था, ellipse tool था, circular, polygonal था, line tool था, और custom shape tool था, custom shape tool हमारे रहे गया था, इस पे जब हम आते हैं, shift के साथ में, तब आप देखिएगा, कि इसके जो tools के और properties हैं, control plus, control minus से, आप zoom in, zoom out कर सकते हैं, तो अब आगे की चीज़ों पर काम करते हैं, जब हम कोई layer shape selected है, तो उसका color हम यहाँ से change कर सकते हैं, height, कोई भी color हम इसका रच सकते हैं, fill के अंदर options है, इसके अलाब़ा दूसरा तरीका यह है, कि उस layer के उपर आप double click कर देजिए, double click जैसे करेंगे तो color box खुर जाएगा, उसमें से आप layer इसको slack कर सकते हैं, उसके बाद है हमारा stroke है, stroke basically outline को बोलते हैं, तो इसका stroke कितना रखना है, वो यहाँ पर रख सकते हैं, आप किसी भी जो shape आपने create कर आए हैं, उसके अगर आपको outline चाहिए, तो उसका color यहाँ से choose कर सकते हैं, और इसका point कितनी मोटी होनी चाहिए, कि वो यहाँ से define कर सकते हैं, यह सारी चीजे points में count होती है, तो आप point में यहाँ पर value भी दे सकते हैं, 10 point कि मुझे अगर को चाहिए, इसकी outline तो यहाँ से 10 point करके हम डाल सकते हैं, उसके बाद जो outline है, उसका style भी आप यहाँ से change कर सकते हैं, मिसाल के तौर पर यहाँ सीधी line है, यहाँ पर dotted देख सकते हैं, आप dotted हो गई है, यहाँ पर तीसरा options आगया है, तो यहाँ से हम outline के, अलग-अलग यहाँ से color भी change कर सकते हैं, यह इसकी width और height है, इसको आप change करके देख सकते हैं, इन tools पर हम बाद में बात करेंगे, तो यह है हमारा basic introduction, custom shapes के उपर, मैं इंशाला आगे आपको बताऊँगा, कैसे कैसे चीज़े काम करते हैं, साम लेकिए.